नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। loksabha chunav के बीच राष्ट्रीय जनता दल को Supreme Court से बड़ा झटका लगा है और Munger संसदीय सीट पर पुनर्मतदान की याचिका को Supreme Court ने आज खारिज कर दिया है। साथ ही साथ इस झटके के साथ अब जदयू के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh के लिए एक बड़ी राहत भरी खबर है कि Munger में जहां 13 मई को लोकसभा के चुनाव हुए थे और वहां कथित तौर पर राजद ने कई प्रकार की अनियमितता और धांधली को लेकर के Supreme Court का दरवाजा खटखटाया था, तो Supreme Court ने उस याचिका पर सुनवाई से ही इनकार कर दिया है। दरअसल आपको बताएं कि जो Munger संसदीय सीट है वहां 13 मई को लोकसभा के चुनाव हुए थे और जदयू ने यहां से Lalan Singh को उम्मीदवार बनाया था। दूसरी ओर राजद की ओर से कुमारी अनीता उम्मीदवार थी और इन तमाम चीजों के बीच जब 13 मई को चुनाव हुए तो राजद की ओर से आरोप लगाए गए कि Munger संसदीय सीट के अलग-अलग क्षेत्रों में बड़े स्तर पर धांधली हुई है। जदयू के कार्यकर्ताओं ने अधिकारियों के मिली भगत के साथ वहां पे अलग-अलग बूथों पर धांधली की, जिस वजह से वहां पे पुनर्मतदान की मांग को लेकर के 45 ऐसे बूथों को बताया गया था जिसमें कहा गया था कि इन बूथों पर धांधली हुई है और यहां पुनर्मतदान होना चाहिए। इन तमाम चीजों को लेकर के जदयू के प्रत्याशी कुमारी अनीता ने Supreme Court में एक याचिका दायर की। Supreme Court के अवकाश पीठ ने आज इस याचिका पर सुनवाई की और सुनवाई के दौरान Supreme Court ने स्पष्ट रूप से कहा कि हम इस पे आगे कोई सुनवाई नहीं करेंगे, क्योंकि यह मामला पहले आप हाई कोर्ट लेकर के जाइए, हाई कोर्ट में पहले इस पे सुनवाई हो और उसके बाद आप चरणबद्ध तरीके से फिर आगे आएं। यानी कि राष्ट्रीय जनता दल ने जिस याचिका को लेकर के आज Supreme Court में गुहार लगाई थी, उस याचिका को एक तरीके से देखें तो Supreme Court ने आज सीधे तौर पे खारिज कर दिया और सुनवाई से ही इनकार कर दिया है। तो इससे एक और जहां राजद को बड़ा झटका लगा है, वहीं Munger में जदयू के प्रत्याशी Lalan Singh के लिए कह सकते हैं कि बड़ी राहत भरी खबर है कि उनके जो संसदीय क्षेत्र में पुनर्मतदान को लेकर के राजद ने अपनी याचिका दायर की थी, उस पर Supreme Court से ये बड़ा झटका लग गया है। और साथ ही साथ Supreme Court ने साफ कहा है कि अब आप अपनी याचिका को लेकर के पहले हाई कोर्ट में जाइए, हाई कोर्ट में उसके बाद क्या होता है तब फिर आगे हम देखेंगे। दरअसल ये जो पूरा का पूरा संसदीय चुनाव हुआ था उसमें 13 मई को Munger में Voting हुई थी। Voting के बाद बाकायदा राष्ट्रीय जनता दल ने इस मामले को लेकर के निर्वाचन आयोग के पास भी एक शिकायत दर्ज कराई थी और उसमें कई बूथों के नाम दिए गए थे, जहां पर जिन नंबरों के साथ ये बताया गया था कि हम इन बूथों पर धांधली हुई थी। बाकायदा उस दौरान जो राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय प्रवक्ता मनोज झा हैं, उन्होंने निर्वाचन आयोग के समक्ष अपनी शिकायत को साथ ये बताया था कि किन-किन जगहों पर किस प्रकार से वहां पे धांधली हुई है और अन्य चीजें हुई हैं। तो इन तमाम चीजों को लेकर के Supreme Court में भी जाने का राजद ने फैसला लिया था, लेकिन Supreme Court ने राजद को बड़ा झटका दे दिया है और Lalan Singh और जदयू के लिए ये बड़ी राहत भरी खबर अब हाई Supreme Court से आई है। Munger में 4 जून को मतगणना का कार्य होगा। मतगणना के पहले ही जहां राष्ट्रीय जनता दल ने इन तमाम आरोप जदयू पर लगाए थे तो जदयू की ओर से पहले ही कहा गया है कि राजद हताशा में है और हताशा के कारण इस प्रकार के आरोप लगाए जा रहे हैं। बाकायदा Lalan Singh ने भी कहा था कि जो वहां पे जनमत है वह शुरू से ही एनडीए के पक्ष में रहा है और अपनी हताशा के तौर पर राष्ट्रीय जनता दल इस प्रकार के आरोप वहां लगा रहा है। तो इन तमाम आरोप प्रत्यारोपों के बीच जब राजद ने अपना याचिका Supreme Court में दायर की तो उस पर आज वहां सुनवाई से इनकार कर दिया गया है और राजद को यह बड़ा झटका Supreme Court से लगा है।